Ctrl प्लस A का यूज़ होता है Select All Ctrl प्लस B का यूज़ होता है Bold Ctrl प्लस C का यूज़ होता है Copy Ctrl प्लस D का यूज़ होता है Pond Ctrl प्लस E का यूज होता है Align Center Ctrl प्लस G का यूज होता है Go To Ctrl प्लस H का यूज होता है Replace Ctrl प्लस I का यूज होता है Italic Ctrl प्लस J का यूज होता है Justify Ctrl plus K का यूज़ होता है Hyperlink Ctrl plus L का यूज़ होता है Align Left Ctrl plus M का यूज़ होता है Indent Ctrl plus N का यूज़ होता है New Ctrl plus O का यूज़ होता है Open Ctrl plus B का यूज़ होता है Print Ctrl plus R का यूज़ होता है Align Right Ctrl plus S का यूज़ होता है Save Ctrl plus U का यूज़ होता है Underline Ctrl प्लस V का यूज होता है Paste Ctrl प्लस W का यूज होता है Close Window Ctrl प्लस X का यूज होता है Cut Ctrl प्लस Y का यूज होता है Redo Miss Repeat Ctrl प्लस Z का यूज होता है Undo अभी Function कीज देखेंगे F1 का यूज होता है Help F2 का यूज होता है Rename F3 का यूज होता है Searching F4 का यूज होता है Shutdown or Close F5 का यूज होता है Refresh or Reload F6 का यूज होता है Highlight Address Bar F7 का यूज होता है Check Spelling F8 का यूज होता है Boot Menu F9 का यूज होता है Remove Selected Items F10 का यूज होता है Right Click F11 का यूज होता है Full Screen F12 का यूज होता है से लाइज